हमास के खिलाफ इसराइल युद्ध का चौदहवां दिन है और चौदहवें दिन इस वक्त हम लोग मौजूद हैं जेरूसलम में, जो कि इसराइल की राजधानी है। और इसराइल की राजधानी में हम ओल्ड सिटी में, ओल्ड सिटी सबसे पवित्र स्थल माना जाता है और ओल्ड सिटी में अल अक्सा मस्जिद के बाहर हैं। ये सामने में जो हमारे हमारे गेट दिख रहा है, करम आपको आगे से कोशिश करेंगे कि दिखाए, जहां इसराइल पुलिस और इसराइल आर्मी की पूरी सुरक्षा है, वहां से हमें रिकॉर्ड करने की इजाज़त नहीं है। तो वहां आप देख सकते हैं ये एक गेट है और यहाँ से सिर्फ आज शुक्रवार के दिन, नमाज के दिन, आज दूसरा शुक्रवार है सात अक्टूबर को हमास की तरफ से इसराइल पर किए गए हमले का, तो चौदहवें दिन दूसरा शुक्रवार है और सिर्फ एक सर्टेन एज पचास साठ साल के लोगों को जाने की इजाज़त है आज। और पूरा का पूरा सिक्योरिटी अल अक्सा मस्जिद का इसराइल के पास है। और यहाँ बाहर में, मस्जिद के बाहर जो गलियाँ हैं, जो गेट्स से लगी हुई गलियां हैं, वहाँ किस तरह की स्थिति, कुछ कुछ दुकानें आज खुली हुई हैं, तमाम दुकानें उधर बंद है, उधर से जाकर आपको दिखाते हैं। देखिए ये तमाम दुकानें बंद हैं, लगातार जो पिछले चौदह दिन से टेंशन हुआ है उसकी वजह से बंद है। बहुत लोगों से हमारी बातचीत हुई, उनका कहना था कि कोरोना काल में भी इस तरह की स्थिति नहीं पैदा हुई थी, लेकिन जो जिन लोगों को अभी आप देख रहे हैं उनको आने की अनुमति है पचास साठ साल के लोगों को, और उस हिसाब से लोग यहाँ आते हैं, नमाज पढ़ते हैं शुक्रवार के दिन, और उन्हें आने की इजाज़त है क्योंकि तनावपूर्ण माहौल है। दूसरी महत्वपूर्ण बात बता दें कि मस्जिद के अंदर दूसरे धर्म के लोगों को अभी जाने की इजाज़त नहीं है, हम राउंड ले सकते हैं, उसके उसके लिए दूसरा रास्ता है। लेकिन ओल्ड सिटी में, जो कि सबसे पवित्र स्थल दुनिया का माना जाता है, और इसको लेकर, इस स्थल को लेकर कई बार लड़ाई हो चुकी है। ओल्ड सिटी में एक तरफ ज्यूज यानी यहूदी समुदाय का भी पवित्र स्थल है, क्रिश्चियन समुदाय का भी है और इस्लाम धर्म से जुड़े लोगों का भी है, और इसलिए पवित्र स्थल माना जाता है। लेकिन कंट्रोल इसराइल के पास है और इसराइल की सुरक्षा व्यवस्था यहाँ कायम है। और देख सकते हैं आज किस तरह की स्थिति है। चौदहवें दिन नमाज का दिन है, आज शुक्रवार का दिन महत्वपूर्ण माना जाता है इस्लाम धर्म में, और लोगों को इजाज़त दी गई है, लेकिन तनाव न बिगड़े। जेरूसलम में ओल्ड सिटी में आने के लिए कुल सात गेट हैं, एक गेट बंद रहता है, लेकिन अल अक्सा मस्जिद में जाने के लिए छः गेट हैं और एक गेट हम आपको दिखा रहे हैं एक्सक्लूसिव तस्वीर यहाँ से, जो हमारे पीछे एक गेट है वो एक गेट है जहाँ से लोगों को जाने की इजाज़त दी जा रही है और कुछ ही लोगों को जाने की अनुमति है, जो सर्टेन एज के हैं उन्हें ही इस तनावपूर्ण माहौल में जाने की अनुमति दी गई है ताकि माहौल न बिगड़े। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ Neeraj Kumar, news eighteen India, old city, Jerusalem.